नमस्कार दोस्तों, आज एक और पारिवारिक कहानी में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज की कहानी है, जिस घर में मेरी माँ के लिए जगह नहीं है उस घर में मैं भी नहीं रह सकता। मैं और मेरे पति, हम दोनों की परवरिश अनाथालय में हुई थी। क्या बताऊँ, बहुत ही कष्ट भरी वो ज़िंदगी थी। बचपन में भीख के ही भरोसे हमारी ज़िंदगी चलती थी। अगर कहीं से अच्छा खाना मिल गया तो मिल गया, नहीं तो भूखे रहो। दिन भर हम काम किया करते, लोगों से हैंडीक्राफ्ट बहुत पसंद है तो हमें हमेशा हाथों से कुछ ना कुछ बनाते ही रहना पड़ता था। उसके बावजूद भी ना तो हमें पेट भर भोजन मिलता और ना ही तन ढकने भर का कपड़ा मिलता था। हमारे साथ एक अच्छी बात थी, हमारे अनाथालय में बच्चों का शारीरिक शोषण नहीं होता था। भले ही बच्चों से कितना भी शारीरिक श्रम लिया जाए तो हमें शारीरिक श्रम करने की आदत हो गई। बहुत अधिक काम करते थे हम, जैसे कालीन बुनना, अगरबत्ती बनाना, जूट के बैग, कढ़ाई करना इत्यादि। ऐसा भी नहीं था कि हमारे साथ बिल्कुल ही यौन व्यभिचार नहीं होता था, होता था पर वह नगण्य था। अभी हम दोनों ने युवावस्था में कदम ही रखा था कि हमारे अनाथालय के इंचार्ज की मौत हो गई। वे हमसे अत्यधिक श्रम लेते थे, हमसे परंतु ईश्वर से डरते थे। ना तो खुद किसी का शारीरिक शोषण करते थे, ना ही किसी को करने देते थे। गुस्से में पिटाई भी वह काफ़ी किया करते थे, परंतु हमारे साथ उन्होंने कभी गलत काम नहीं होने दिया। उनकी मौत के बाद हमारे अनाथालय के नए इंचार्ज अत्यधिक लोभी थे। उन्होंने कमाई का एक और रास्ता अपना लिया। अब लड़कियों को अच्छा खाना मिलने लगा। रमेश भैया ने हमें आगाह किया था, संभल कर रहना नेहा, ज़रूर कुछ गड़बड़ है। उस दिन मैं सोलह साल की, मुझे साथ लेकर हमारे इंचार्ज चंदा लेने के लिए निकले। हम लोग एक आलीशान घर में गए। घर बहुत ही सुंदर और विशालकाय था। उस घर के मालिक ने इंचार्ज को एक लाख का चेक दिया। मुझे आराम करने को कहा। मैं बहुत खुश थी क्योंकि बहुत ही अच्छा खाना मिला था, पर डर भी रही थी कि कहीं कुछ गलत नहीं हो, क्योंकि अनाथालय में रहने के कारण उम्र से ज़्यादा परिपक्व थी। परंतु होनी को कौन टाल सकता है। हमारे इंचार्ज महोदय पता नहीं कहाँ चले गए और उस घर का मालिक, जो कि लगभग चालीस साल का था, मुझे शाम से लेकर सुबह तक न जाने कितनी बार नोचता रहा। जब मैं वापस आई तो मैंने डरते डरते यह बात पप्पू यानी कि अपने पति को बताई। पप्पू ने कहा, अब हम यहाँ नहीं रहेंगे। फिर जुगत लगाकर हम दोनों वहाँ से भाग गए। दोनों ही हम उम्र हैं तो अनाथालय से निकलने के बाद हम लोगों ने तय किया कि रोज़गार कर लेंगे कुछ। रोज़गार करना भी कहाँ आसान है, बहुत ही मुश्किल से मिलता है। फिर हमारे पास इतने पैसे भी नहीं थे कि कोई छोटा मोटा रोज़गार कर सकें। गारंटी देने वाला भी कोई नहीं था कि तभी रमेश भैया हमें मिले। वह अनाथ नहीं थे, परंतु अनाथ जैसे ही थे। उनके पिता ने उनकी माँ को छोड़कर दूसरी शादी कर ली थी। माँ भी उनकी दिन भर एक घर में बाई का काम करती, यानी कि बर्तन कपड़ा सफाई का।
रात में वापस आती। रमेश भैया दिन भर आवारा लड़कों के साथ घूमते रहते। उनकी माँ कितना भी चाहती पर ध्यान नहीं देने के कारण वह पढ़ाई नहीं करते। अक्सर घूमते हुए हमारे अनाथालय की तरफ आ जाते। उनसे हमारी अक्सर मुलाकात होती। जब हम अनाथालय से बाहर आए तो उन्होंने ही हमें सहारा दिया, दूसरे मोहल्ले में छुपा कर रखा, हमारी मंदिर में शादी करवाई, एक छोटा सा झोपड़ी दिलवा दिया। उस कमीने आदमी ने मुझे अलग से खुश होकर दस हज़ार रुपये दिए थे। कहते हैं ना, पैसे पर यह नहीं लिखा होता कि वह कहाँ से आया है। अभी वह पैसे वेश्यालय में है तो थोड़ी देर में वही पैसा मंदिर में देवता के चरणों में पड़ा हुआ मिलता है। उन्हीं पैसों की बदौलत हमें झोपड़ी मिली थी और रमेश भैया ने थोक मार्केट में सब्जी दिलवा दी थी और एक ठेला गाड़ी किराए पर। हम दोनों पति पत्नी मिलकर दिन भर ठेला गाड़ी पर घूम घूम कर सब्जी बेचते। शाम में वापस आकर थोड़ा बहुत कुछ पका कर खा लेते या बाजार से खरीद कर खाकर सो जाते। किसी तरह दिन कट रहे थे। एक दिन जब हम दोनों सब्जी बेचकर वापस लौट रहे थे तो एक जगह काफ़ी भीड़ लगी हुई थी। हमने जाकर देखा तो एक औरत रोड पर बेहोश पड़ी हुई थी। सभी उसे घेरे खड़े थे। ज़्यादा घायल तो नहीं थी, परंतु कोई भी उसे उठाने की कोशिश नहीं कर रहा था। मेरे पति उसके पास गए और उसके मुंह पर पानी डाला। औरत की बेहोशी थोड़ी टूटी। उसने मेरे पति का हाथ पकड़ लिया और कहने लगी, बेटा मुझे घर से मत निकालो, मैं तुम्हारे घर में दाई बनकर रह लूँगी, सारा काम करूँगी, जो रूखा सूखा दोगे वही खाकर रह लूँगी, कभी उफ ना करूँगी। बेटा शब्द सुनते ही पता नहीं मेरे पति को क्या हुआ, उस औरत को उठाकर घर ले आए। लगभग चालीस साल की औरत, देखने में काफ़ी खूबसूरत। मेरी तो ज़रा भी इच्छा नहीं थी, परंतु मैं क्या करती, दीन दुनिया में मेरा कोई भी नहीं था। घर में भी औरत बेहोशी में यही बड़बड़ा रही थी जो रोड पर बड़बड़ा रही थी। जो थोड़े बहुत पैसे जमा हुए थे उनसे पति उनकी दवाई लेकर आ चुके थे और पहली बार मुझे गुस्सा ना आए तो खुद से खाना पकाया था। वह रोते हुए मुझसे कह रहे थे, ज़िंदगी में आज तक किसी ने मुझे इतने प्यार से बेटा ना कहा था। मुझे तो लगता है मेरी खोई हुई माँ मिल गई हैं। परंतु मैं आश्वस्त नहीं थी। अगले दिन जब हम लोग सब्जी बेचने के लिए निकले तो मैंने उस औरत को घर के बाहर कर दिया और दरवाजे पर ताला लगा दिया। पति ने कहा, मेरी माँ है, तुम उन्हें कैसे निकाल सकती हो? इस पर मैंने कहा, तुम्हारी नज़र में तुम्हारी माँ है, पर मेरी नज़र में यह चोर भी हो सकती हैं। बड़ी मुश्किल से हमने थोड़ी गृहस्थी जोड़ी है, हमारा कोई नहीं है जो भी हमारी मदद करे। अगर यह तुम्हारी माँ है तो तुम्हारा इंतज़ार करेंगी। सचमुच जब हम वापस आए तो वह दरवाजे पर इंतज़ार कर रही थी। जब हम दोनों अंदर आए तो बोली, हाथ पैर धो लो तुम लोग, मैं तुम लोगों के लिए खाना बना देती हूँ, थके हुए हो तुम दोनों। उस औरत ने इतना बढ़िया खाना पकाया कि खाकर हम दोनों तृप्त हो गए। पहली बार किसी ने हमें इतने प्यार से भोजन पकाकर खिलाया था।
वह औरत जिसे मेरे पति माँ कह रहे थे, वह बहुत ही प्यार से हमें खिला रही थी। मेरे पति का पेट थोड़ा भर गया तो उन्होंने पूछा, माँ, आपने खाना खा लिया? उन्होंने कहा, तुम लोग खा लो, उसके बाद मैं खाऊंगी। इस पर मेरे पति बोल पड़े, कल आप घायल थी, माना कि ज़्यादा चोट नहीं आई थी, फिर भी आप सारी रात दर्द में थी, सुबह से कुछ खाया पिया कि नहीं? उसने कहा, तुम्हारी पड़ोस की एक औरत सुबह सुबह दो ब्रेड और चाय दे गई थी तो मैंने खा लिया, बीच में प्यास लगी तो बाहर नल से पानी भी पी लिया। मैं समझ गई, हमारे पड़ोस में ही रमेश भैया भी रहते थे। उनकी माँ ने सुबह काम पर निकलने से पहले उन्हें बाहर में देखा होगा तो पूछा होगा कौन है। उन्होंने बताया होता कि पप्पू की माँ है, क्योंकि रात में हम दोनों कितनी ही बार एक दूसरे को नाम से पुकार चुके थे। तो उन्होंने काम पर जाने से पहले इन्हें चाय और ब्रेड दे दिया होगा। मेरे पति ने जिद किया कि तुम भी हमारे साथ ही खाओ। वह औरत एक थाली में अपने लिए भी खाना परोस कर लेते आई। अब झोपड़ी तो एक ही थी, सोते हम कहाँ? परंतु यह क्या, हमने देखा रसोई में सारे सामान को एक तरफ समेट कर उन्होंने थोड़ी सी जगह बना ली थी और उसी में पैर सिकोड़ कर वह सो गई। हमने भी झोपड़ी में ही सभी की तरह थोड़े से जगह को टाट का पर्दा देकर रसोई बना लिया था। पप्पू ने उससे कितनी बार कहा कि वह अंदर आकर सो जाए, परंतु उसने कहा नहीं, वह यहीं ठीक है, बेटे बहू के बीच में वह कैसे सो सकती हैं। मैं मन ही मन उन्हें गाली दे रही थी कि देखो ऐसे ही खर्चा नहीं चलता और यह आ गई हैं खर्चा बढ़ाने को। पप्पू के भोलेपन का गजब फ़ायदा उठा रही थी, परंतु पप्पू उसके बस में पूरी तरह आ चुका था। खाना खाते खाते भी वह उस औरत को माँ और वह औरत पप्पू को बेटा बेटा कह रही थी। अगले दिन भी मैंने वही किया, यानी कि उस औरत को बाहर निकाल कर घर में ताला लगा दिया। परंतु जहाँ हम बिना कुछ पकाए रोड किनारे कुछ खरीद कर खा लेते थे, आज उस औरत ने हमें खाना खिला कर भेजा। पप्पू बहुत खुश था, कहने लगे, आज पहली बार लग रहा है कि पेट भर कर खाया है। तभी तो लोग कहते हैं कि माँ के हाथों में जो संतुष्टि मिलती है वह किसी और खाने से नहीं मिलती। यह सुनते ही मैं अंदर से जल भून गई, परंतु वास्तविकता यही थी कि मैंने अनाथालय में खाना पकाना सीखा ही नहीं था और ज़िंदगी की जद्दोजहद के कारण कभी खाना पूरा पकाती भी नहीं थी। परंतु अपने आगे अपने पति के मुंह से दूसरी औरत की बड़ाई भला किसे बर्दाश्त होती है। पर मैं मन महसूस कर रह गई, क्योंकि मेरे पति उस औरत के प्यार में पागल हो रहे थे। वास्तव में देखा जाए तो वह हमारी माँ की ही उम्र की थी, क्योंकि अभी हमने इक्कीसवें साल में कदम ही रखा था।
और वह लगभग चालीस साल की थी, परंतु वह संभ्रांत परिवार से होने के कारण काफ़ी आकर्षक दिखती थी। अगले दिन भी जब हम घर पहुँचे तो वह दरवाजे पर बैठी मिली। अब तो यह रोज का सिलसिला हो गया। एक दिन पप्पू ने कहा, चोरी होता है तो होगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, परंतु गर्मी बहुत है, मेरी माँ बाहर में नहीं रहेंगी। एक महीने से तुमने हम दोनों की नाक में दम कर रखा है। माँ घर के अंदर रहेंगी क्योंकि इनकी उम्र हो चली है। मैंने मन ही मन कहा, जवान और हट्ठी कट्ठी तो दिखती हैं, काहे की उम्र हो चली है। पर पप्पू के रौद्र रूप को देखकर मन महसूस कर घर छूला छोड़ दिया, परंतु अपनी पेटी में ताला लगा दिया और माँ को धमका दिया, इसे छूना मत, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। पप्पू को मेरी यह बात सुनकर गुस्सा तो बहुत आया, जो कि उसके चेहरे पर साफ दिख रहा था, परंतु वह खुश भी था मुझसे क्योंकि मैंने घर खुला छोड़ दिया था। जब हम शाम में वापस आए तो देखते हैं कि घर पूरी तरह व्यवस्थित है। इतना अच्छा घर व्यवस्थित पहली बार था, देखकर बहुत ही खुशी मिली। पप्पू तो रोने लगा खुशी के मारे, कहने लगा, पहली बार मुझे घर मिला है, एक परिवार मिला है। पप्पू की यह नौटंकी देखकर पता नहीं मेरा सर भन्नाने लगा और मैं चक्कर खाकर गिर पड़ी। बगल में एक वार्ड बॉय रहता था जो कि हम लोगों के बीमार पड़ने पर हमें दवाइयाँ दिया करता था, क्योंकि सामान्य अवस्था में तो हम डॉक्टर का खर्च वहन करने में सक्षम नहीं थे। तो पप्पू उसे बुलाकर घर ले आया। उसने मेरा चेकअप किया और कहा, खुशखबरी है पप्पू, मिठाई खिलाओ। जब मुझे होश आया तो देखती हूँ घर में आसपास के लोग जमा हैं। माँ सबको चाय बनाकर पिला रही हैं और पप्पू सबको लड्डू दे रहा है। साथ ही साथ कह रहा है, चार साल हमारी शादी को हो गए थे, बच्चे के लिए मैं तरस गया था, परंतु माँ का कदम कितना शुभ हुआ कि देखो मेरा परिवार पूरा होने लगा। अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, माँ भी मुझे मिल गई, पत्नी भी। अब बेटा या बेटी कुछ भी हो जाए तो मेरा परिवार पूरा हो जाएगा। भगवान से जो भी शिकायत थी वह अब नहीं रही। मुझे लग रहा था कि अब तो दो दो आदमी का खर्च बढ़ जाएगा, तो इतने पैसे कहाँ से आएंगे, परंतु घर खर्च एक व्यवस्थित आदमी यानी कि माँ के हाथों में आ चुका था, इसलिए पैसे बच रहे थे। माँ अपने पास पैसे तो नहीं रखती थी, परंतु उनकी सुघड़ता ने घर को व्यवस्थित कर दिया था। मेरा जी आजकल सही नहीं रहता था, कुछ भी अच्छा नहीं लगता, बार बार उल्टियाँ होती। ऐसे समय में माँ हमेशा कुछ न कुछ पकाकर मुझे खिलाती रहती। वह बहुत अधिक मेरी सेवा करती, परंतु मेरा मन हमेशा सशंकित रहता, इतनी खूबसूरत औरत आखिर हमारी झोपड़ी में क्यों पड़ी हुई है।
यह हमारी इतनी सेवा क्यों करती हैं? इस तरह के सवाल मेरे मन में घूमते रहते। बार बार उल्टियाँ होने के कारण मेरा शरीर कमज़ोर हो चुका था। मैं पप्पू के साथ सब्जी बेचने नहीं जा पा रही थी। तब माँ ने कुछ मिठाइयाँ, बड़ियाँ, पापड़, मिक्स अचार बनाकर पप्पू को दे दिया और कहा कि इससे तुम्हारी आमदनी बढ़ेगी। सच में इन सारी चीज़ों से कमाई में काफ़ी इजाफा हुआ। हमारी आर्थिक स्थिति काफ़ी सुधर चुकी थी। मेरा पाँचवा महीना जा रहा था। शरीर बेडौल हो रहा था। पप्पू दिन भर काम में लगा रहता। वापस आता तो माँ के साथ बड़ी पापड़ अचार बनाने में जुट जाता। हमें हार्ड वर्क की आदत तो थी ही, परंतु मैं भी पूरी गृहस्थन हो चुकी थी। हमेशा पप्पू के जाने के बाद माँ को कोसती रहती। एक भी मिनट मेरे पति को आराम नहीं करने देती हैं। दिन भर खुद से चिपकाए रहती हैं। मेरी मोहल्ले में कुछ सहेलियाँ बन गई थी, रूबी, प्रिया, मोना। यह तीनों मेरी खास दोस्त थीं। परंतु मेरी तरक्की देखकर मेरी सबसे खास दोस्त रूबी बहुत जलती थी मुझसे। ऐसे तो तीनों ही माँ के खिलाफ मेरे कान भरती रहती, परंतु रूबी अक्सर कहती, नेहा तू खुद को देख और उस औरत को देख, कितनी सुंदर दिखती है, भला बताओ यहाँ क्यों रहती है। दिन भर पप्पू को बेटा बेटा कहती रहती है, परंतु खुद से चिपकाए रखती है। तू नज़र रखा कर पप्पू पर। प्रिया और मोना भी उसकी हाँ में हाँ मिलाती। पप्पू मेरे और बच्चों के लिए दिन भर काम में जुटा रहता। माँ भी एक पल भी आराम नहीं करती, पर कमज़ोरी के कारण मैं ज़्यादा काम नहीं करती तो उल्टा सीधा सोचती रहती। ऐसे ही किसी ने नहीं कहा है कि खाली मन शैतान का घर होता है, और काम की कमी होने के कारण मेरा भी मन अक्सर उल्टा सीधा सोचता रहता और मैं शक के आग में झुलसती रहती। इसमें घी डालने का काम रूबी करती रहती और मोना प्रिया इसे आँच देकर जलाए रखती। मेरे मन में माँ के लिए जहर घुलता जा रहा था, जबकि वास्तविकता यह थी कि रूबी का पति शराबी था। वह रूबी को अक्सर मारता पीटता। रूबी मेरी तरक्की देखकर मुझसे जलने लगी थी, क्योंकि जब मैं यहाँ आई थी तो अक्सर रूबी से उधार मांगा करती थी। शराबी पति होने के कारण रूबी दो तीन घरों में दाई का काम किया करती थी, फिर भी हमारी दोस्ती बरकरार थी। यूँ भी झोपड़ी की औरतों को अक्सर फ्लैट वालों के यहाँ दाई का काम करना ही पड़ता है, क्योंकि करीब करीब सभी के पति शराबी ही होते हैं और जो शराबी नहीं होते वह भी दिहाड़ी मजदूर होते हैं। तो फ्लैट में काम वाली का काम करना यहाँ के जीवन की एक अहम कड़ी थी। पप्पू शराब नहीं पीता था, हाँ खैनी खाने की उसे आदत थी, परंतु रूबी के मुझसे जलन का सबसे बड़ा कारण यह था कि वह मुझे बहुत ही आराम देता था।
माँ नहीं रहती तो मुझे काम भी होता, परंतु माँ के रहने के कारण डॉक्टर ने जितना आराम के लिए कहा था उतना मुझे आराम उपलब्ध हो रहा था। मुझे लेकर माँ अक्सर सरकारी स्वास्थ्य केंद्र जाती और डॉक्टर दीदी के गाइडलाइन के अनुसार मेरा खाना पीना और सारा क्रियाकलाप चलता रहता। पर मेरे मन में तो जहर भर चुका था। मैं हमेशा माँ से खार खाए रहती। रूबी मेरे कान भरती रहती, जिसके कारण मैं माँ और पप्पू से अक्सर लड़ाई करती रहती। रूबी मेरे बहाने अक्सर मेरे घर आती और पप्पू से काफ़ी घुल मिल कर बातें करती। पप्पू के घर आने पर वह मेरे घर आकर पप्पू और माँ की मदद किया करती। माँ को उसके द्वारा पप्पू की मदद करना ज़रा भी पसंद नहीं पड़ता। वह अक्सर रूबी को झिड़क कर भगा देती। अनुभवी आंखों ने बहुत कुछ ताड़ लिया था, पर मेरी आंखों पर रूबी नाम की पट्टी बंधी थी। वह मुझसे कहती, मैं पप्पू की मदद करती हूँ बड़ी पापड़ बनाने में, ताकि पप्पू का काम जल्दी निपट जाए और वह अधिक से अधिक तुम्हारे करीब रहे। पर इस नकली माँ को बर्दाश्त नहीं होता। देखो कितनी जवान दिखती है। फिर मेरे मन में पाप हलचल मचाने लगता और माँ को मैं खरी खोटी सुनाने लगती। एक दिन अचानक जैसे विस्फोट हुआ। पता नहीं कहाँ से यह खबर उड़ी कि माँ एक वेश्या है। बात ऐसी थी, सुबह सुबह माँ नल पर पानी भर रही थी। तभी एक आदमी आया, उसने माँ का हाथ पकड़ लिया और कहने लगा, तो तू यहाँ छुपी बैठी है, चल कोठे पर चल। माँ चीख पड़ी। वह जोर जोर से पप्पू पप्पू पुकारने लगी। पप्पू सुबह सुबह ठेले पर सब्जियाँ सजा रहा था। माँ की आवाज़ सुनकर वह दौड़ पड़ा। वह आदमी माँ को खींच रहा था। पप्पू ने जाकर उसे धक्का दिया और बोला, यह मेरी माँ है, तुम्हारी ज़रूरत कैसे हुई मेरी माँ का हाथ पकड़ने की? वह आदमी कहने लगा, मान नहीं सकता मैं, यह तो मेरे कोठे की लाल बाई है, मैं नहीं मान सकता कि यह तुम्हारी माँ है। इस पर पप्पू ने सख्ती से कहा, तुम्हारे मानने या न मानने से क्या होगा, इन्होंने मुझे जन्म दिया है, यह मेरी माँ है, जाओ तुम यहाँ से, नहीं तो मैं पुलिस को बुलाऊंगा। वह आदमी डर से चला गया। उसके जाने के बाद माँ डर से थर थर कांप रही थी। पप्पू माँ को पकड़कर घर लाया। माँ रोए जा रही थी। पप्पू माँ के बगल में बैठकर उनके आंसू पोंछ रहा था। वह कह रहा था, माँ आप डरो नहीं, मैं हूँ ना। तभी रूबी ने बाहर से झाँका और मुझे इशारे से बाहर बुलाया। जब मैं बाहर गई तो रूबी मुझसे कहने लगी, मैं कहती थी ना, यह औरत बड़ी चतुर है, देखो कैसे पप्पू को फंसा लिया है। मैंने अंदर झांक कर देखा, माँ पप्पू के कंधे पर सर रखकर सिसक सिसक कर रो रही थी और पप्पू उनके आंसू पोंछ रहा था। वह कह रहा था, मेरे होते हुए कोई आपको कुछ नहीं कर सकता। रूबी ने मुझसे कहा, देख रही हो, तुम्हारा घर लगता है यह वेश्या उजाड़ कर ही रहेगी। मेरे सब्र का बांध टूट चुका था। मैं घर के अंदर गई और चिल्लाने लगी, ऐ वेश्या, अभी निकलो यहाँ से, नहीं तो मुझसे खराब कोई नहीं होगा। वह डर कर पप्पू का हाथ पकड़कर और जोर जोर से रोने लगी।
उनको रोते देख पप्पू ने मुझसे कहा, जिस दिन तेरे साथ उस आदमी ने ज़बरदस्ती किया था उस दिन तुम भी मुझसे इसी तरह लिपट कर रो रही थी। अगर मैं उस दिन तेरा साथ नहीं देता तो आज तू भी किसी रंडीखाना में होती। कोई भी औरत अपनी मर्जी से वेश्या नहीं बनती। और खबरदार जो तूने मेरी माँ को वेश्या कहा, मुझसे खराब कोई नहीं होगा। पप्पू का इतना कहना था कि मैं रणचंडी बन गई। माँ को खींचकर खड़ा कर दिया और उन्हें धक्का देकर अपनी झोपड़ी से निकालने लगी। वह मेरे पैर पड़ने लगी, ना निकालो बेटा मुझे, मैं तुम्हारे सब काम करूँगी, जैसे रखोगे वैसे रहूँगी। पर मैं ज़रा भी नहीं पसीजी, उन्हें धक्के देती रही। अब पप्पू का सब्र टूट गया। उसने माँ से मुझे अलग किया, पर मैं धारा प्रवाह गालियाँ बक रही थी। पप्पू ने कोने में रखा हुआ डंडा उठाया और चिल्लाते हुए मुझे एक डंडा मारा। वह कह रहा था, चुप रह कमीनी, अगर मेरी माँ को ज़्यादा बोला तो मैं तुम्हारी जान ले लूँगा। दूसरा डंडा मुझ पर पड़ता इसके पहले माँ बीच में आ गई और बोलने लगी, पागल हो गया है तू बेटा, या पेट से है? बहुत मन्नत के बाद तू बाप बनने वाला है। पप्पू ने कहा, मुझे नहीं बनना है बाप इस औरत के बच्चे का, नाक में दम कर रखा है इसने। माँ तू इतना अधिक इसकी सेवा करती है, फिर भी यह तुझे शांति से जीने नहीं देती। मैं सब देखता हूँ, सब जानता हूँ। मैं घर में दिन भर नहीं रहता तो क्या मुझे घर की खबर नहीं रहती? सब खबर रहती है मुझे। उसने फिर मुझे मारने के लिए डंडा उठाया। इस बार माँ ने डंडा छीन लिया। गुस्से में पप्पू घर से निकल गया, यह कहते हुए कि जिस घर में तेरी जगह नहीं माँ, उस घर में मुझे भी नहीं रहना। पप्पू के जाते ही मैंने कहा, अगर तुझे जरा सी भी शर्म है तो तेरे बेटे की कसम है तुझे, निकल जा यहाँ से। माँ ने कुछ नहीं कहा, चुपचाप निकल गई। सच में पप्पू से उनका दिल का रिश्ता बन गया था, परंतु थोड़ी ही देर में वापस आ गई। मैंने माँ से कहा, तू फिर वापस आ गई मेरा घर उजाड़ने को? उन्होंने कहा, एक बार तो तुमने मुझे मेरे बेटे की कसम दे दी, अब मैं तुझे तेरे अजन्मे बच्चे की कसम देती हूँ, मुँह पर ताला लगाकर चुपचाप चल मेरे साथ। गुस्सा तो बहुत था मेरे अंदर, परंतु मैं उनके साथ चल दी। कुछ ही दूरी पर रूबी की झोपड़ी थी। माँ ने मुंह पर उंगली रखकर मुझे बोलने से कुछ रोका और सुनने को कहा। अंदर से पप्पू की आवाज़ आ रही थी, रूबी तुम ठीक कहती थी, नेहा बहुत बदमाश है। माँ कितनी सेवा करती है उसकी, परंतु वह माँ से कभी भी अच्छे से बात तक नहीं करती। दिन रात माँ उसकी सेवा करती हैं, इतनी उम्र में भी, परंतु वह तो अब माँ को गाली भी देने लगी है। तू ठीक कहती है, सही आदमी को सही साथी नहीं मिलता। तुझे भी पियक्कड़ पति मिला है और मुझे भला की झगड़ालू पत्नी।
मैंने अंदर झांक कर देखा, रूबी की गोद में पप्पू सर रखकर लेटा हुआ था। रूबी उसके बालों को सहला रही थी, साथ ही एक गलत रिश्ते की नींव भी पड़ रही थी। मैं चिल्लाती उसके पहले ही माँ ने मेरे होठों पर उंगली रख दिया और फुसफुसा कर बोली, तू घबरा मत बेटी, मैं तेरा घर न उजड़ने दूंगी। मैं तुझे और पप्पू को दिल से बेटा और बहू मानी हूँ। सिर्फ खून के रिश्ते ही बड़े नहीं होते हैं, दिल का रिश्ता सबसे बड़ा होता है। मैं ये साबित कर कर रहूँगी। मैं रो रही थी, बेबस थी कि तभी माँ ने चिल्लाना शुरू किया, पप्पू पप्पू कहाँ है तू? देख बेटा, नेहा ने मुझे घर से निकाल दिया। ऐसी ज़िंदगी से तो मौत भली। इतना सुनना था कि पप्पू वहाँ से उठा और बाहर आया। हम दोनों को रूबी की झोपड़ी के आगे खड़ा देखकर अवाक रह गया। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। माँ ने कहा, घर चल बेटा। मैं आत्मग्लानि से भरी हुई थी। माँ के सामने मैं नज़रें नहीं उठा पा रही थी। माँ ने रोते हुए कहने की शुरुआत की। उन्होंने कहा, नेहा, तुझे मेरे ऊपर शक है तो आज बेटा मैं तुझे अपनी कहानी बताती हूँ। मेरे पिता की मृत्यु बचपन में ही हो गई थी। बड़ी पापड़, अचार और मिठाइयाँ बनाकर हम दोनों माँ बेटी किसी तरह गुजारा करती थीं, क्योंकि हमारी ज़मीन जायदाद चाचाओं ने हथिया लिया था। कोई नहीं था हमारा मदद करने वाला। पैसे पास में नहीं थे तो मेरी शादी भी नहीं हो सकी। माँ दुखी रहती थी, हर पल मेरी शादी के लिए परेशान रहती थी, जबकि मेरी पढ़ाई लिखाई ठीक ठाक ही थी। माँ बिस्तर पकड़ चुकी थी। मेरी उम्र लगभग तीस साल हो चली थी कि तभी एक आदमी ने, जिसकी उम्र लगभग पचास साल थी, उसने मेरा हाथ मांगा। उसने मुझसे वादा किया कि वह मेरी माँ का इलाज कराएगा। उसने अपना वादा पूरा किया, पर माँ ज़िंदगी की जंग हार गई। परंतु उसकी एक शर्त थी कि मुझे बच्चे नहीं होंगे, क्योंकि उसे पहले से तीन बेटे और एक बेटी थी। तीनों बेटे मुझसे उम्र में थोड़े ही छोटे थे, बेटी भी मेरी हम उम्र थी। जैसी भी थी ज़िंदगी ठीक ठाक ही गुजर रही थी कि तभी मेरे पति की मृत्यु हो गई। मेरे बेटों को लगा कि प्रॉपर्टी में मैं अपना हिस्सा मांगूंगी, बल्कि मेरे पति ने मेरा हिस्सा लिख भी दिया था। पति की मौत के कुछ महीनों बाद उन्होंने मुझे बदचलन साबित कर आधी रात में घर से निकाल दिया। मैंने उनकी कितनी मिन्नतें की, पर उन्होंने मेरी कोई भी बात नहीं सुनी। मुझे घर से निकाल कर ही दम लिया, जबकि मैं गिड़गिड़ा रही थी। मैं कह रही थी, घर के सब काम करूँगी, उफ भी नहीं करूँगी, जो दोगे वो खा लूँगी, जो दोगे पहन लूँगी। परंतु मेरी बहुओं के मुझसे डर लगता था, क्योंकि वह लोग भी मुझसे उम्र में बहुत कम छोटी थी। उन्हें यह डर सता रहा था कि मैं कहीं किसी बेटे को फुसला कर अपने बस में ना कर लूँ, जबकि मेरा ईश्वर जानता है मैंने अपने पति के चारों बच्चों को खुद से जन्मे बच्चे की तरह माना है। मैं सड़क पर जा रही थी, तभी एक गाड़ी आई। उसमें से दो आदमियों ने मुझे मुंह दबाकर गाड़ी में डाल लिया। मैं कोठे पर पहुंच चुकी थी। अड़तीस साल की उम्र में मैं बेश्या बना दी गई। मुझसे वो ज़िंदगी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। मैं अपना सुध बुध खो चुकी थी।
बस एक जिंदा लाश की तरह जी रही थी। तभी एक दिन मेरा दामाद आया। बता नहीं सकती भगवान की नज़रों में और अपनी नज़रों में कितना गिर गई मैं उस दिन। उसने मुझे बताया कि जब मैं सड़क पर अकेली जा रही थी तो उसने ही कोठे वालों को खबर किया था और बदले में अच्छी खासी रकम पाई थी। पहली बार मैंने ज़बरदस्त प्रतिकार किया क्योंकि अभी तक मैं जीने की आस छोड़ चुकी थी और ज़िंदगी से समझौता कर लिया था, परंतु उसके स्पर्श से मैं अपने बेटी और ख़ुद की नज़रों में गिरती जा रही थी। लग रहा था अगर वह मुझे मिल गई तो मैं उसे क्या जवाब दूंगी, परंतु मेरे दामाद को कोई फिक्र नहीं पड़ा। उसने अपनी मनमानी की और वहाँ से चलता बना। अब मैं एक फ़ैसला कर चुकी थी। अगले दिन पूजा के बहाने मैं कोठे से निकली और पहली ट्रक के आगे कूद पड़ी, परंतु ट्रक वाला सतर्क था। उसने झटके से ट्रक को मोड़ा। ट्रक मुझे स्पर्श करता हुआ निकल गया। परिणाम स्वरूप मैं सड़क पर बेहोश पड़ी थी। उसके बाद मेरा वास्तविक बेटा मुझे वहाँ से उठाकर यहाँ ले आया। मैं माँ की कहानी सुनकर अंदर तक सिहर उठी, फूट फूट कर रोने लगी। मेरे आंसू माँ से माफ़ी मांग रहे थे क्योंकि ज़ुबान तो मेरी सिल चुकी थी। मैं आज तक खुद को ही बदनसीब समझती थी। मुझे लगता था कि मेरे से ज़्यादा दुखियारी कोई नहीं है, लेकिन माँ का दुख सुनने के बाद मुझे पता चला कि मुझसे भी हज़ार गुना ज़्यादा दुख माँ का था। माँ ने मेरा घर उजड़ने से बचा लिया। रूबी की असलियत मेरे सामने आ चुकी थी। मैंने उससे सारे संबंध तोड़ लिए। मोना और प्रिया को जब पता चला कि रूबी मेरा घर उजाड़ना चाहती थी तो वे अवाक रह गईं। दोनों कहने लगी, नेहा क्या बोलूं, तेरा सुख देखकर हमें भी जलन होती थी, पर भगवान कसम तेरी भलाई के लिए तेरी सास की शिकायत तुझसे करती थी, क्योंकि रूबी ने हमारे मन में बिठा दिया था कि पप्पू और तेरी सास के बीच में कुछ गड़बड़ है। मैंने कहा, माँ मेरी सास नहीं मेरी माँ है। सच कहूँ उस दिन के बाद हम माँ बेटी माँ बेटे से ज़्यादा करीब आ चुके थे। पप्पू अक्सर शिकायत करते, माँ बहुत गलत बात, बेटा आपका मैं हूँ और आप हैं कि नेहा से ज़्यादा प्यार करती हैं। माँ हंस कर कहती, नेहा मुझे पोता देने वाली है, इसलिए इसे ज़्यादा प्यार करती हूँ। पप्पू कहते, अगर पोती दे दी तो तब तो आप मुझसे ज़्यादा प्यार करेंगी। माँ का जवाब होता, बिल्कुल नहीं, तब तो मेरा प्यार और भी बढ़ जाएगा नेहा के लिए। फिर हम तीनों खिलखिला उठते। वक्त पर मुझे बेटी हुई। माँ और पप्पू खुशी से पागल हो रहे थे। मिठाइयाँ बांटी गई, छोटी सी पार्टी भी रखी गई। मुझे इतनी खुशी मिलेगी यह तो अनाथालय में कभी सपने में भी नहीं सोचा था। पप्पू अक्सर कहते, माँ ने हमारे अनाथ होने का एहसास मिटा दिया। मैं भी उनकी हाँ में हाँ मिलाती, क्योंकि ऐसा करने पर मुझे स्वर्गीय खुशी मिलती थी। माँ के बिना ज़िंदगी की कल्पना कर सिहर उठती। रूबी का अक्स मेरे आंखों के सामने घूम जाता। माँ की सुघड़ता और देख रेख का ही आज यह परिणाम है कि हम लोग जल्दी ही झोपड़ी से निकलकर फ्लैट में आ चुके थे।
अब पप्पू ने ठेला छोड़कर एक छोटी सी दुकान बाजार में किराए पर ले ली है, जिसमें वह सब्जियों के साथ फल, सूखे मेवे, बड़ी, पापड़, अचार बेचते हैं। सबसे खास बात, माँ के हाथों की बनी हुई वो सस्ती मिठाइयाँ अमीर लोग भी अब पसंद करने लगे हैं। माँ के कारण मैं एक अनाथ दो बच्चों की माँ बनकर खुशीपूर्वक जीवन बिता रही हूँ। आज मैं और पप्पू एक नई फिल्म लगी थी, दोनों हम फिल्म जाने वाले हैं। ट्यूशन टीचर आने वाला है, पर मुझे चिंता नहीं, माँ है ना दोनों बच्चों को संभालने के लिए। वैसे भी अनाथालय में हमसे सिर्फ काम लिया जाता था, पढ़ने लिखने सिर्फ इतना ही सिखाया गया था कि हम अपना नाम लिख लें और किसी तरह छपे हुए को पढ़ लें। पढ़ाई करते तो काम कैसे करते। पर माँ की पढ़ाई ठीक ठाक है, जिसके कारण आज दस साल की मेरी बेटी और आठ साल का मेरा बेटा स्कूल में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। माँ पुकार रही हैं, नेहा पप्पू आ गया, जल्दी निकलो। वो बाहर ही खड़ा है बाइक लेकर, कह रहा है अंदर नहीं आऊँगा, देर हो जाएगी। अच्छा अब चलती हूँ। मैं माँ को बाय बाय बोल कर चली गई। अब इससे ज़्यादा क्या लिखूँ, सच में जब एक माँ ज़िंदगी में आती हैं तो वो खुशियाँ ही खुशियाँ चारों तरफ बिखेर देती हैं। यह कहानी आपको कैसी लगी, आप मुझे अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like, share and channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगली कहानी में।